गुरुवार गुविंद सहीव ने अकाल तखदी सिर्जना कीते दोकर पाना पाईयां पर रबाब नू बांध नी कीता अज भी मैं खालसा जी अर्ज करांगा शस्तर दी बाद रावे दी जे साड़े अंदर बाणी नहीं साड़े अंदर सिम्रन नहीं बार मुखी केवल गाल करीजेए उदा कोई स्वाद नी होना गुरु अर्गुबिन सहीब स्वेरे रोज आना अमरत वेले दरबार सहीब इच जिन्ना समा मरसा रहया गुरु अर्गुबिन सहीब अमरत वेले आशा की वारदा कीरतन दरबार सहीब सुन दे साड़े जेस दिन गुरु तेग बहादर सहीब दा आगमन होया मैं आपनों ब पाई यां सेली ते टोपी तोशे खाने राख देती उस दिन जिड़े शब्द कह कहने लगे आज तो बाद मिनू सोनिया जवानियां सिंग सिख सोने कोडे सोने शस्तर चाही देने खालशा जी ए नराश्ता न लियाईए ए शस्तर एक कोडे किसे नू ड्राण वास्ते नी गुरू ने तक दा नाम अकाल रखे है ते अकाल है ओ जिड़ा निर्पा होते नर्वेर होके जिन्दा है जिड़ा नर्पा होते नर्वेर होके जिन्दा है जिड़ा ना डारदा है ता ना ड्राण दा है महाराज जिने कैमनों चाहीद है अगली गल कई कैन लगे तुसी ये मत सोचिवसी मुठी पारखा जिन्ने तर्या निकल देने ए छोटे छोटे पत्थर नू पाड़के सोमे निकल देया पर जदो निकल पहिं देया चटाना नू भी तोड के अपने ना लह जान देया जंगल दी जितना मर्जी बड़ा होए एक निकी जी चिंग्याडी सारे जंगल नू साड के रा कर दिन दीखे ओ तुसी ता इंसान हो जिन्ना दे सीने नू कोई समय तत्ती तवीत पुनिया है मेरे गुरु अर्गबिन साहिब ने चार जंगा लड़ियां चारे जितियां ने हाँ जे किसे ने उस वक्त तरक कीता भी ना ने कुटे राख ले ना कोडे राख ले एतो तक कि कई अतिहास कार भी कहें लग पहे जी जेड़ा निर्मल सोमा अमर दासी गुर ना जी गुरु नानक सही फकीर उने सब को इत्या गया तुस्या कोडे आ कुटे आ करपान पा करपान ना दो पाई बैठे ओ तो अडा परवार महराजी दे गल सुनवाली से कहल लगे समरात रामदास याद रखी बातन फकीरी इस अचब याद रखे बातन फकीरी जाहिर अमीर जी शस्तर जरवाने की रखे या वैगरु जी शस्तर मजलूम की रखे जरवाने की पक्या मैं शब दुरा देना फिर कहने लगे बातन फकीरी साड़े तोर अंदर कोई मायाच खचतों दी बिरती निसी फकीरी कमाने या जाहरा मीरी जिड़ा तेनों दासदा पैसादे बाते मीरी खे अंदर फकीरी खे जड़ा शस्तर खे या मजलूम की रखे या ड्रान ले नहीं ए मजलूम दी टाल खे तेना शब्द केंद ने जरवाने की पक्या या जालम नू समझान वास्तों दी बोली वेच ते अगला शब्द माराजी ने क्या गुरु नानक सहब ने स हमरे मन को भावती है केंदा मैंनों चंगी लग दी है